तो दोस्तों, आपको जैसा कि ये न्यूज़ पता चली गई होगी कि वोडाफोन और आइडिया मर्ज होकर बन गए हैं vi. तो इस मर्जर का share market पे क्या असर होगा? आपने देखा ही होगा, जैसे ये न्यूज़ रिलीज हुई 9 सितंबर को, वैसा ही वोडाफोन का जो share market का प्राइस है, शेयर का प्राइस है, वो साढ़े तीन परसेंट से बढ़ गया। तो क्या ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर रहा है? क्या ये एक अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन क्रिएट कर रहा है? तो आइए इन सब चीज़ों को ही हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो पे। तो मेरा नाम है दिगेश सोनी, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल DIGESHSHALA पे। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर करना ताकि ऐसी वीडियो आप लगातार पा सको और लगातार इस वीडियो को देख सको। और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना बहुत ज़रूरी है, चाहे सब्सक्राइबर नए हो चाहे पुराने हो, प्लीज़ ऐसे इसको प्रेस कर देना, तभी आपको नए वीडियोस का अपडेट मिलेगा। तो अगर मेरे किसी दोस्त का अभी तक डीमैट अकाउंट या मेरे किसी भी भाई बहन का डीमैट अकाउंट अभी तक नहीं बना है और उसको अकाउंट ओपन करवाना है, वो भी पूरे फ्री में, तो प्लीज़ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक है, वहाँ जाके आप ओपन कर सकते हो। और अगर कुछ भी आपको समझ में नहीं आए तो स्टेप बाय स्टेप मैंने प्रोसेस इस वीडियो में समझाया है। आई बटन अभी आएगा, उस पर क्लिक करके आप आराम से पूरा अपना नया का नया डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ओपन करने के कोई भी चार्जेस नहीं है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखो यार, सबसे पहले मैं इसको मैं आपको समझाऊंगा क्या, हमको सिर्फ share market से रिलेटेड इसके बारे में समझना है कि ये जो भी चीज़ हुआ है, आइडिया और वोडाफोन का जो मर्जर हुआ है, क्या उससे हमारे share market में क्या असर होगा, क्या हमें इसका शेयर लेना चाहिए। तो बात करते हैं। देखो, पहले मैं आपको बता दूंगा कि क्या इसके प्लस पॉइंट है, दूसरा क्या इसके माइनस पॉइंट है, और तीसरा कंक्लूजन कि अगर हम उसे लेंगे तो किन बातों का, किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो देखो यार, कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ मैं आप लोगों को कि यार ये चार्ट पर नज़र मारो, ये है ज़रा एजीआर का अमाउंट, कितना पे करना है किन किन कंपनियों का, उसका चार्ट। एजीआर आपको पता ही है, ये एक फीस है जो टेलीकॉम कंपनीज देती हैं गवर्नमेंट को, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप ज़रा, रिलायंस जियो को बिल्कुल कोई भी एजीआर पे नहीं करना, उन्होंने सारा का सारा पे कर दिया। वहीं पर जो भारती एयरटेल है उसे पच्चीस हज़ार, लगभग लगभग छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए का जो पेमेंट करनी है। इसके बाद बात करते हैं वोडाफोन एयरटेल की, vodafone idea की, ठीक है। तो इसको लगभग लगभग 55,000 करोड़ का पेमेंट करना है, तो सबसे ज़्यादा इसी को भी पेमेंट करना बाकी है, ठीक है। और ये जो टाटा ग्रुप है वो तो आपको पता ही है, भारती एयरटेल में शामिल हो चुका है, तो इसका कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप एजीआर के हिसाब से देखो तो सबसे खस्ता हालत किसकी थी, वोडाफोन और आइडिया की। तो थोड़े दिन पहले आपको ये न्यूज़ में ही पता चला होगा कि जो एयरटेल का, सॉरी आइडिया का जो एक अनाउंसमेंट आया था, या फिर आइडिया ने एक बात बोली थी गवर्नमेंट से, क्योंकि गवर्नमेंट बहुत प्रेशराइज कर रही थी उन्हें कि ये जो एजीआर है आप तीन महीने के अंदर अंदर हमें पे आउट करो, ठीक है। तो आइडिया ने एक बात भी बोल दी थी कि अगर इतने जल्दी तो हम इतना सारा पेमेंट नहीं कर सकते, अगर ऐसी कंडीशन है तो हमको तो दिवालिया घोषित होना पड़ेगा और हम ये कंपनी बंद कर देंगे। तो सोच लो यहाँ तक की कंडीशन आ गई थी कि आइडिया बंद होने की कगार पे आ गई थी। लेकिन हुआ क्या, इस चीज़ के लिए एक वरदान साबित हुआ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने क्या करा, एक फैसला सुनाया कि यार जो भी आपके पेमेंट है वो आप 10 साल के अंदर अंदर कर सकते हो, 10 साल के इंस्टॉलमेंट में कर सकते हो, मतलब हर साल कुछ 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 पेमेंट कर सकते हो। तो ये चीज़ क्या हुआ, एक नई कह सकते हैं नई सांस भर दी उसने वोडाफोन और आइडिया के अंदर, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी एक जो है अपॉर्चुनिटी सिद्ध हुई vodafone idea के लिए, क्योंकि ये जी गए, नहीं तो ये लोग तो अगर ऐसे ही कंडीशन रहती तो तीन महीने बाद इन्हें शट डाउन करना पड़ता और पूरी की पूरी कंपनी डूब जाती। तो अब इसमें हमें क्या सीखना है, तो सबसे पहले बात करते हैं कि यार इसके जो नेगेटिव पॉइंट्स है, अगर मैं मान के चलो वोडाफोन के शेयर लेना चाहता हूँ, ठीक है, वोडाफोन में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ, तो उसमें मेरे क्या क्या आ, मुझे चीज़ ध्यान रखना पड़ेगी, क्या उसके नेगेटिव पॉइंट्स हैं। तो सबसे पहले नेगेटिव पॉइंट तो ये है कि यार देखो vodafone idea का जो ड्यूरेबिलिटी स्कोर है वो है 35 आउट ऑफ 100, ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छा नहीं है, ठीक है, ये हमें एक बैड इंडिकेटर देता है। वहीं हमने थोड़े दिन देखे जो पिछले कुछ सालों में जो vodafone idea है उन्होंने अपने 100 मिलियन कस्टमर को लूज़ भी किया है। एक ज़माने पहले ये 400 मिलियन कस्टमर के साथ टॉप पे हुआ करती थी, लेकिन then इसने 100 मिलियन कस्टमर लूज़ करे और आज यार ये आपको पता ही है कैसी कंडीशन में है। उसके बाद रिलायंस जियो जो है इसका कॉम्पिटिटर, वो इसके लिए बहुत बड़ी मुसीबत है, क्योंकि वो जो है 400 मिलियन सब्सक्राइबर के साथ अब नंबर वन पे बन चुका है। और जैसा कि आपको पता ही है कि वोडाफोन जो रिलायंस जियो है वो किस जाइगेंटिक तरीके से आगे बढ़ रहा है, ठीक है। अब इसके दूसरे कॉम्पिटिटर की बात करते हैं जो भारती एयरटेल है। देखो उसकी हालत इतनी खस्ता खस्ता नहीं है जितनी आइडिया और वोडाफोन की है। क्यों? क्योंकि उनके पास कैश फ्लो का काफ़ी अच्छा कंडीशन, उनकी कैश फ्लो काफ़ी अच्छा है। क्योंकि यार देखो उन लोगों का जो बिजनेस है एयरटेल का, वो सिर्फ टेलीकॉम पे डिपेंड नहीं है, उसके बहुत सारे और भी बिजनेस हैं, जिससे क्या होता है कैश का इनफ्लो होता रहता है। उस कैश के इनफ्लो को वो लोग क्या करते हैं, अपने नए इनोवेशन में, टेक्नोलॉजी में यूज़ करते रहते हैं और अपनी जो भी टेलीकॉम सेक्टर को बूस्टअप करते रहते हैं, अपने टेलीकॉम इंडस्ट्री को बूस्टअप करते रहते हैं। तो ये उनके साथ एक प्लस पॉइंट है, ठीक है। अब बात करते हैं यार और क्या है कि देखो वोडाफोन जो आइडिया है उसकी जो कॉल क्वालिटी थी प्लस डाटा कवरेज वगैरह था, इनकी भी कुछ लास्ट ईयर्स में बहुत सारी कंप्लेंट्स, हज़ारों कंप्लेंट आ चुकी हैं। तो इनका मतलब कहीं ना कहीं इनका जो परफॉर्मेंस है वो भी डाउन होता जा रहा है। इसके बाद ये सारे के सारे जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, ये सारे के सारे जो इंडिकेटर्स हैं वो एक बीमारू कंपनी के होते हैं एक्चुअली, है ना, कि यार ये कंपनी जो है ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाएगी या फिर बड़ी मुश्किल से सर्वाइव कर पा रही है। और उसके ऊपर क्या है, उसके ऊपर एजीआर का डंडा, क्या एजीआर भी पे आउट करना है। एक तो खुद ही इनका जो है नीचे नीचे जाता जा रहा है, प्लस ऊपर से पे, पेमेंट भी करनी है एजीआर की। तो ये सारी चीज़ें क्या है, एक बैड इंडिकेटर शो करती हैं कि इसमें इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन चीज़ों को अच्छे से देख लेना चाहिए। तो इसका मतलब क्या है, हमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए? देखो नहीं, अगर कोई भी इन्वेस्टमेंट आपको करनी है तो अच्छा बुरा सब देखना पड़ेगा, क्योंकि अच्छा भी होता है बुरा भी होता है। तो ये थी उसकी बुराई कि हाँ ये ये चीज़ उसके अंदर दिक्कत है, लेकिन अच्छा भी बहुत कुछ है। अब अच्छा क्या क्या है देखो, सबसे पहले तो जैसे कि बात हुई एजीआर की, उसमें गेम चेंजर साबित हुआ सुप्रीम कोर्ट का फैसला, जिसने बोला कि यार जो भी आपके ड्यूज़ हैं वो आप स्टैगर्ड तरीके से, मतलब सिस्टमेटिक तरीके से दस साल में चुका सकते हो। तो ये तो एक एजीआर का जो उनका लफड़ा था वो खत्म हुआ एक तरीके से कि हाँ अभी हर साल कुछ ना कुछ चुका सकते हैं। उसके बाद जो vodafone idea का मोमेंटम स्कोर है वो 77.6 परसेंट जो है निकल के आया। एक इंडिपेंडेंट एनालिसिस किया गया जिसमें पता चला कि यार उसका 77.6 परसेंट है, तो ये काफ़ी बढ़िया इंडिकेटर साबित हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है हमें दर्शाती कि यार अपॉर्चुनिटी तो इसके अंदर है। तो यार इस कहानी जो बनती है वो इस तरीके की बनती है फिफ्टी फिफ्टी की, कि यार हाँ इसमें बैड इंडिकेटर्स भी हैं, कुछ गुड इंडिकेटर्स भी हैं। तो अगर देखो अगर नहीं इन्वेस्ट करना है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, बट अगर इन्वेस्ट करना है अभी भी तो हमें क्या ध्यान रखना पड़ेगा। तो हमें देखो क्या ध्यान रखना पड़ेगा, सबसे पहले हमें न्यूज़ न्यूज़ पे ध्यान रखना पड़ेगा, वो भी कौन कौन सी न्यूज़। सबसे पहले तो देखो कि इंडिया में जो वोडाफोन है क्या उसने रिसेंट टाइम में कोई भी फंड्स रेस कर पा रहा है या नहीं, ठीक है। सबसे पहले तो ये चेक करना, और अगर रेस कर भी रहा है तो कितना रेस कर रहा है। जैसा कि अभी आपने सुना होगा कि जियो जो है अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा फंड रेस कर रहा है, कभी फेसबुक से कभी अमेजन से, मतलब यहाँ से कहीं ना कहीं से वो फंड रेस कर ही जा रहा है, जिसके कारण उसका अगर आप रिलायंस का शेयर देखो तो लगातार ऊपर उठते जा रहा है, ठीक है। बट वोडाफोन ऐसा कुछ कर नहीं पा रहा फिलहाल। अगर आगे चलते के ऐसा ही कुछ करने लगे तो इसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखना कि यार इनके टैरिफ की कंडीशन क्या है। टैरिफ की जैसे कि अब आपने थोड़े दिन पहले सुना ही होगा, आइडिया के जो चेयरमैन थे उनने बोला था कि यार सौ रुपये में एक जीबी देना है, जब हम देंगे तभी कुछ हमारी कंडीशन सुधर सकती है, ठीक है। उन्होंने ऐसा एक बयान दिया था, आप करते हैं कि नहीं करते हैं वो एक अलग बात है, बट अगर ऐसा होता है तो ऑब्वियस सी बात है यार, या तो फिर बाकी कंपनियां भी करेंगी, जियो एयरटेल भी करेंगी, और अगर वो नहीं करती हैं ऐसा तो ये सारे के सारे जो लोग होंगे, कस्टमर्स होंगे, वो जियो एयरटेल में शिफ्ट हो जाएंगे, और अगर जियो एयरटेल में शिफ्ट हुए तो ऑब्वियस सी बात है कंपनी फिर गिरना शुरू हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि एक तरफ तो क्या ये टैरिफ बढ़ा रहे हैं अपने, और क्या ये बढ़ा रहे हैं तो क्या अकेला बढ़ा रहे हैं कि बाकी कंपनी भी बढ़ा रही है साथ साथ, प्लस कि यार ये लोग जो फंड है रेस कर भी पा रहे हैं या नहीं रेस कर पा रहे हैं। अगर ये सारी चीज़ें पॉजिटिव की तरफ आपको देखें कि हाँ ये सब फंड भी अच्छा रेज हो रहा है, प्लस टैरिफ भी इनने उतने नहीं बढ़ाया, या बढ़ाए तो सबने बढ़ाए, ठीक है, तो इसमें आप डेफिनेटली इन्वेस्ट कर सकते हो और ये काफ़ी अच्छा आपको रिटर्न देगा। तो मेरे हिसाब से ये एनालिसिस आपको अच्छा लगा होगा, और मैंने शॉर्ट शॉर्ट में आपको जितना भी कंक्लूजन हो सकता था मैंने आपको बिल्कुल डिटेल डिटेल जो है उस पर गया नहीं, उसमें जो भी कंक्लूजन था जो भी समरी थी वो आपको निकाल कर दी। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। फिर भी अगर कोई भी आपको अपडेट चाहिए या फिर आपको कोई सजेशन मुझे देना है तो आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो और वहाँ पे आप न्यू अपडेट्स ले सकते हो, क्योंकि हर बार मैं वीडियो नहीं बना पाता तो कुछ न्यूज़ जो है वो ऐसे डायरेक्टली मैं आपको पोस्ट कर देता हूँ। तो न्यूज़ और करंट बिल्कुल इंस्टेंट अपडेट के लिए आप मुझे वहाँ ज़रूर फॉलो करो, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करना मत भूलना। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं दोस्तों, धन्यवाद।